Hello friends, this is Sumitra and welcome to TET Manthan. तो मैं फिर आ गई हूँ, देखो रात के एक बजे आप लोगों की आंसर की मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, है ना। रात की मतलब उल्लू बन चुकी हूँ मैं आपकी आंसर आंसर की के लिए। तो और इस आंसर की के बारे में मुझे पता है आप लोगों को मेरी स्टोरी खास सुनने में फ़िलहाल इंटरेस्ट नहीं है, आपको फटाफट से अपनी आंसर की चेक करनी है, पर फिर भी इस पेपर के बारे में मैं ज़रूर बोलूँगी। ये है आपका 24 december का पेपर। 24 december का ये पेपर की वजह से ही मैं आप लोगों के साथ में ये आंसर की डिस्कस कर पा रही हूँ। ये मेरी एक नॉन स्टूडेंट है ऑफलाइन में, जिन्होंने मुझे अपना पेपर सेंड किया था। जिस दिन सब लोग रिस्पॉन्स की की सूचना दे रहे थे, किसी के दिमाग में भी नहीं था कि आंसर की शेयर करनी होगी, उस दिन इस बच्ची ने, इस लड़की ने मेरे साथ में ये अपनी पेपर शेयर किया और बोला कि दीदी एक काम करना, प्लीज़ ये चेक करके बता देना मैं पास हो जाऊंगी क्या। तो मैंने बस जस्ट इसका पेपर, मैंने इसका सीडीपी का फटाफट से चेक करके दिया। मैं सीडीपी तो चलो पाँच मिनट की बात है, मैं कर देती हूँ। ये सीडीपी मैंने इसको चेक करके दिया और मुझे सडन माइंड में आया कि चलो इसको मैंने चेक करके दिया है तो एक काम करती हूँ, मैं इसको चैनल पे भी अपलोड कर देती हूँ। और उस दिन ये शुरू हुआ था ये सिलसिला आंसर की डिस्कस करने का। बाकी किसी के दिमाग में नहीं था यूट्यूब पे ये आंसर की डिस्कस करने वाली बात, मैंने स्टार्ट किया था, तो इसीलिए तो इसी पेपर से स्टार्ट हुई थी आपकी आंसर की, इसलिए मैंने थोड़ा सा इसका जिक्र कर दिया। इसी में 24 जनवरी की हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्या अभी, इंग्लिश लैंग्वेज 2, ठीक है। ये पेपर क्या है आपका, 24 december है, पेपर 1 है आपका ये, और इंग्लिश लैंग्वेज 2 है आपकी ये, ठीक है। चलिए, ये पैसेज है आपका फूड के बारे में, एक पैसेज है। पैसेज पढ़ के मैं आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करूँगी, फटाफट से हम आ जाएंगे ऑप्शन, सॉरी ऑप्शन क्या, क्वेश्चन नंबर 1 पे। कई बार तो कुछ कुछ चीज़ें मैं गलत भी मतलब कई बार आ, समझ लेती हूँ या फिर पढ़ जाती हूँ एक आधे क्वेश्चन में, तो प्लीज़ आप उसको अपने आप से करेक्ट कर लिया करो कि वो मैं मतलब इतने सारे क्वेश्चंस आप खुद सोच रहे होंगे, आप लोग अपने पेपर में एक पैसेज पढ़ने में मतलब कितना टाइम आपको लगता होगा। अगर आपको थर्टी मिनट्स लगते हैं तो कम से कम पंद्रह मिनट तो मुझे भी लगते होंगे, मैं कोई अंग्रेज थोड़ी पैदा हुई हूँ। तो इसीलिए इतने सारे मतलब कितने दिनों से ये पेपर्स पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं, तो थोड़ा सा हो जाता है, कई बार पढ़ने में भी मिस्टेक हो जाती है, तो उसको थोड़ा सा इग्नोर किया करो। Choose the correct option to fill in the blanks, ठीक है। Dash has have caused huge damage to our water and soil, ठीक है, ये पूछा गया आपसे क्वेश्चन नंबर 1। तो क्या होगा, एक्सेसिव यूज ऑफ फर्टिलाइजर, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 2 वाला हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर 1 का क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, ठीक है। अब कई लोग कहेंगे हमारा डिस्कस नहीं किया, ये वाला क्यों डिस्कस करने लगे, क्योंकि इसने मुझे ये बोला कि दीदी मैंने आपको सबसे पहले क्वेश्चन पेपर भेजा और आपने मेरा ही नहीं डिस्कस किया। तो मैं चलो ठीक है, आज 24 december पहले कर लेते हैं। Which of the following word is opposite in meaning to the word racking as used in the passage, ठीक है। रैकिंग का मतलब पूछा है, रैकिंग का आपसे पूछा है ऑपोजिट मीनिंग, यानी कि एंटोनिम पूछा है रैकिंग का आपसे, तो रैकिंग का क्या हो जाएगा, रिफॉर्म आ जाएगा, ठीक है। रिपेयर, रिफॉर्म, ये सारे रैकिंग के आपके क्या होते हैं, ऑपोजिट मीनिंग होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर थ्री पे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है आपका, रियर का सिमिलर वर्ड, यानी कि रियर का आपसे सिनोनिम पूछा है, ठीक है। तो रियर का सिनोनिम क्या हो जाएगा आपका, रेज हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री का क्या हो गया, थ्री आंसर हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है आपको, क्वेश्चन नंबर फोर कहता है which part of the following sentence contains an error. Error कौन से उसमें है आपको ये पूछा गया है। तो इसमें कौन से उसमें एरर है आपके, इसमें बी पार्ट में एरर है, वर पनिश्ड, ठीक है। तो ये कहाँ आ जाएगा आपका, थर्ड वाला आपका आंसर बी में है, आई थिंक थर्ड वाले में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, थ्री का बी है ना, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा यहाँ पे। अब इसमें भी मैं कुछ उल्टा सीधा बोल जाऊँ तो समझ जाना, अपने वाले पेपर में चेक कर लेना, ये वर पनिश्ड वाले में आपका एरर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव हम डिस्कस करेंगे अभी। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, select the options the mentions correctly the harmful effects of processed animal based food. Processed animal based food, ये दो बार आ गया, पता नहीं क्यों यहाँ पे, ये शायद टाइपिंग मिस्टेक होगी उनकी पेपर वालों की। इसमें आंसर आपका क्या रहेगा, कॉजेज मैनी सेवियर डिजीज, ठीक है। फिर उसके बाद में is very expensive, reduce lands fertility और रिक्वायर डिफॉरेस्टेशन, ठीक है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए सी और डी ट्रू है इसके अंदर में, ये वेरी एक्सपेंसिव वाला ट्रू नहीं है, ठीक है। क्या हो जाएगा, ए सी और डी आंसर हो जाएगा आपका, यानी कि थ्री वाला, तो थ्री आंसर हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर हम बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहते हैं, what has led to huge deforestation in Amazon, ठीक है, ये बात की जा रही है आपसे। तो इसका क्या आ जाएगा, huge demand for feed for live stocks, ठीक है। सिक्सटी का सिक्स का आंसर क्या हो जाएगा आपका, फोर हो जाएगा। फटाफट से आप लोग अपना आंसर मिला लेना। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, which part of speech is the underlined word in the sentence, ठीक है। The way we consume food now could soon consume us, ठीक है। सून का आपसे पूछा गया है कि ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, तो ये कौन सा है आपका, ये एडवर्ब है आपका, ठीक है। सेवन का क्या हो गया, टू हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं फटाफट से हम लोग question number eight. Question number eight क्या है, select the option which is not supported by evidence in the passage, ठीक है। एट्थ का आंसर क्या हो जाएगा, it will give a fillip to vegetarianism, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, थ्री आपका आंसर हो जाएगा इसका। एट्थ का क्या हो जाएगा, थ्री आ जाएगा। फिल्म में फिलहाल मैं बिल्कुल एक्सप्लेन करके नहीं चलूँगी, ठीक है। फटाफट से आप लोगों को बता देती हूँ। The tiger did not pounce upon the author because the iPhone flash light, ये आपका सेकंड वाला पैराग्राफ है, ठीक है, सेकंड वाला। तो इसमें क्या होगा, थ्री ब्लाइंडेड इट, ठीक है, थ्री हो जाएगा। नाइन का क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ब्लाइंडेड इट। जब वो उस पर फ्लैश लाइट मारता है तो उसको एक बार के लिए ऐसा महसूस होता है टाइगर को, ठीक है। The guest were served their dinner near a camp fire, ठीक है। टेन का क्या हो जाएगा, फर्स्ट वाला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन अगर हम बात करें तो क्या होगा, which word is the most opposite in meaning to the word gorgeous. Gorgeous का ऑपोजिट पूछा है आपसे, तो गॉर्जियस का क्या हो जाएगा, अगली हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन का हो गया two. Question number twelve, question number twelve क्या कहते हैं आपको कि what was the author's What was the author's immediate reaction when he saw the tiger so close to him? Author का इमीडिएट रिएक्शन क्या था जब उसने टाइगर को बिल्कुल अपने पास देखा? He shouted for help. वो क्या था? मदद के लिए चिल्लाया। तो फोर्थ आपका ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की अगर हम बात करें, the author decided to visit Ranthambore national park, ठीक है, तो इसके बारे में किस लिए उसने डिसाइड किया था ये पूछा गया है आपसे। तो उसको क्या था, to fulfil his to fulfil his desire to go a to do a tiger safari, जिसको देख करके वो डर गया था फिर बाद में, ठीक है। तो क्या हो गया ये थर्टीन का टू हो गया आपका, उसको टाइगर की सफारी करनी थी, बताओ, है ना। फोर्टीन क्या है आपका, which word is most similar in meaning in meaning to the word barely. Barely का सिमिलर वर्ड आपको बताना है, तो फोर्टीन का क्या हो जाएगा, हार्डली हो जाएगा। बेयरली का क्या होता है, हार्डली आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, which part of the following sentence contain an error, ठीक है, कौन सा पार्ट है जो कि सेंटेंस में एरर है जिसमें, ठीक है, तो ये पूछा गया आपसे। फिफ्टीन का आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ नंबर, क्योंकि इसमें क्या है, बी में Raghu as well as Raminder, ठीक है, should be awarded for their brave act. तो फोर्थ का क्या हो जाएगा आपका, बी वाले में है, तो इसका मतलब फोर्थ कहाँ पे है आपका, बी में, ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, फोर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट देखते हैं, according to dash human beings are born with language acquisition device. Sorry, ये आ गया आपका पेडागॉजी पोर्शन, इसको थोड़ा और छोटा कर लेते हैं। According to human being were born with language acquisition device, और ये सब हम जानते हैं, और मैं तो खुद मतलब अपने चैनल पे चिल्ला चिल्ला के ये क्वेश्चन को कितनी बार करवा चुकी हूँ। कितना होगा इसका आंसर, क्या होगा आपका, चॉम्स्की होगा, ठीक है। चॉम्स्की ने लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस के बारे में बात की है। तो question number seventeen, in the early year of language development a teacher her class with circle time activity daily where she give opportunity to each child to speak on a particular theme. This is an important strategy for, इसको हम कहते हैं एमरजेंट लिटरेसी, ठीक है, आकस्मिक साक्षरता जिसको हम कहते हैं हिंदी में। तो सेवनटीन का आंसर क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। और इसी को एक अलग तरीके से क्वेश्चन आपका आगे पूछा हुआ है एमरजेंट लिटरेसी से इसी क्वेश्चन पेपर में। Choose the correct sequence for the stages of process writing approach. Process writing approach की आपसे क्या पूछी गई है, स्टेजेस पूछी गई है। तो प्रोसेस राइटिंग में सबसे पहले क्या आता है आपका, ब्रेनस्टॉर्मिंग आता है, ठीक है, यानी कि सी पहले आ जाएगा। उसके बाद में आउटलाइन आती है, यानी कि ई पहले आ जाएगा। उसके बाद में आता है आपका ड्राफ्टिंग, यानी कि ए आ जाएगा। और उसके बाद में आपका आता है रिवाइजिंग, यानी कि डी आ जाएगा। उसके बाद में आपका आता है प्रूफ रीडिंग, यानी बी। और उसके बाद में लास्ट में आता है आपका फाइनलाइज, यानी कि एफ। तो C E A D B F, C E A B D F, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आपका आंसर बन जाएगा। C E A डी बी एफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 का आपका आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर 19, क्योंकि देखो आपके पेपर में सीक्वेंस अलग होगा, ये जिस स्टूडेंट का पेपर है उसमें सीक्वेंस अलग है, इसीलिए मैं थोड़ा सा क्लियर करके चलती हूँ। मुझे पता है इतना सब्र तो है नहीं आप लोगों को कि आप सुन लोगे, ठीक है, लेकिन फिर भी मेरा ये फ़र्ज़ बनता है कि मैं पूरा क्लियर करके चलूँ आप लोगों को, ठीक है। नेक्स्ट है आपका question number question number 19, defining new words within context instead of making the children learn meaning of new words, ठीक है। यहाँ पे क्या है, न्यू वर्ड्स को कॉन्टेक्स्ट में बताया जा रहा है, ठीक है, तो उसको हम क्या कहेंगे, help in better understanding of the word. जब आप कॉन्टेक्स्ट में बच्चे को बताओगे तो उसकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनेगी बच्चे की, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, टू आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर हम बात करें तो क्या है, dash provide us with the cues to read between the lines, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं गाइडेड राइटिंग, जैसे कि किस, क्योंकि ये गाइडेंस में किया जाता है, क्यूज दिया जाएगा आपको रीड बिटवीन द लाइंस, ठीक है। तो इसको हम क्या कहेंगे, गाइडेड राइटिंग कहेंगे। भाई किसी की गाइडेंस में आप उसको रीडिंग को करेंगे, ठीक है। तो ये गाइडेड रीडिंग हो जाएगा, फोर आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का आपका। नेक्स्ट है आपका twenty one, question number twenty one क्या कहता है, choose from the given statement the strategy which best support emergent literacy. देखो हमने पीछे अभी एमर्जेंट लिटरेसी के बारे में बात की थी, वहाँ पे जो जो चीज़ें दे रखी है यहाँ पे वो सारी सही है आपकी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, parents talk in early year of language development, बिल्कुल ठीक बात है, बच्चे के लैंग्वेज डेवलपमेंट के अर्ली ईयर्स में जो माता पिता की बातें, और रीडिंग स्टोरीज टू चिल्ड्रन, जो हम कहानियाँ सुनाते हैं बच्चों को, asking to writing a letter to friend, ये सब चीज़ें नहीं होगी। तो क्या हो गया, ए और बी इसका आंसर हो गया। ए और बी कहाँ पे आपका सेकंड नंबर ऑप्शन में है, तो सेकंड के साथ हम चले जाएंगे, ठीक है। ट्वेंटी वन का क्या हो गया, सेकंड हो गया। <clears throat> Twenty one twenty two, which one of the following does not promote oral communication, ठीक है। ओरल कम्युनिकेशन को देखो, चिल्ड्रन की कन्वर्सेशन एक दूसरे के साथ में एक्सपीरियंस अगर शेयर हुआ टेलीफोन पे तो भी, इंटरव्यू करेंगे एक चाइल्ड का तो भी, but news bulletin not helpful, ठीक है। ट्वेंटी टू का क्या हो गया, थ्री हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री की अगर हम बात करें, which of the following term is not related to Vygotsky socio cultural theory. हमें पता है सोशल इंटरेस्ट इंटरेक्शन वाइगॉट्सकी बात करते हैं, scaffolding, Z P D, but mentalism की बात वाइगॉट्सकी ने कहीं नहीं करी है, ठीक है। तो क्या हो गया, ट्वेंटी थ्री का आपका फोर हो गया। ट्वेंटी फोर अगर हम बात करें तो क्या है आपका, child learn language through trial and error is evident from dash theoretical perspective on language learning. तो जो आपकी ट्रायल एंड एरर की बात कौन करते हैं, बिहेवियरिज्म बात करता है। तो ट्वेंटी फोर का आंसर क्या हो जाएगा आपका, टू हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव की अगर हम बात करें, drilling is the major technique of, drilling जो है वो किसकी मेजर टेक्निक है, तो हम जा सकते हैं ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के साथ में, क्योंकि उसमें क्या होता है आपको रूल्स याद करने होते हैं, कहीं ना कहीं आप ट्रांसलेट करते हैं एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में, तो वोकेबलरी भी आपको लर्न करनी पड़ती है। तो हम थ्री के साथ में जा सकते हैं, ट्वेंटी फाइव का थ्री हो जाएगा।
पैसिव वोकेबलरी जो होती है वो आपकी क्या होती है? पैसिव वोकेबलरी वो होती है जो वर्ड्स हमें कहीं ना कहीं हम देखेंगे तो हमें समझ आ जाएंगे, कहीं पढ़ेंगे तो हमें समझ आ जाएंगे, सुनेंगे तो समझ आ जाएंगे, लेकिन वो हम स्पीकिंग में यूज़ नहीं करते, उसको हम कहते हैं पैसिव वोकेबलरी। ठीक है, तो फ्रीक्वेंटली जिनको यूज़ करते हैं वो नहीं हो सकती, जिनको लिखते हैं, जिनको आप स्पीक करते हैं वो होंगी, जिनको हम सुनते हैं और जिनको हम पढ़ते हैं। जैसे आप बुक पढ़ने बैठते हैं तो बहुत सारे वर्ड्स ऐसे होंगे जो आपको उनका मीनिंग पता होगा, लेकिन डेली लाइफ में आप उनको कभी यूज़ नहीं करते, उसको हम कहते हैं पैसिव वोकेबलरी। तो 26 का फर्स्ट हो जाएगा आपका। ठीक है, नेक्स्ट हो जाता है 27 आपका, at foundational stage national education policy NEP focuses on literacy and numeracy. 2 हो जाएगा इसका आंसर 27 का सीधा सीधा। 28 नंबर है, एरर्स के बारे में बात की, एरर्स पे इतने क्वेश्चन पूछे हैं इस बार सीटेट ने कि बस पूछो ही मत। Errors committed by children in reading and writing can be called, ठीक है, can be called ladder to language learning. Ladder मतलब एक सीढ़ी बनता है लैंग्वेज लर्निंग के लिए, क्योंकि एरर्स को हम कहीं ना कहीं क्या है अच्छा ही मानते हैं, ठीक है, बुरा नहीं मानते हम उसको, हिंड्रेंस, ऑब्स्टेकल या इनेबिलिटी के रूप में हम उसको नहीं लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 क्या है, constructivist approach to language learning include. Constructivist जो है वो इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग की बात करेंगे, हैबिट फॉर्मेशन, ड्रिलिंग, ये सब चीज़ें इसमें नहीं आती कंस्ट्रक्टिविस्ट में। क्या हो गया आपका थर्ड नंबर आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर 29 का। आज के लिए इस आंसर की का last question, semantic mapping strategy is effective for. तो सिमेंटिक मैपिंग स्ट्रेटजी जो होती है वो वोकेबलरी को इम्प्रूव करने के लिए होती है, ठीक है, लर्नर्स की। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका फर्स्ट, थर्टीएथ का फर्स्ट। और इस जो भी ये जो मेरी नॉन स्टूडेंट है ये लड़की, इसको मैं फिर से कहूँगी थैंक यू, इस पेपर की वजह से मैं आप लोगों तक इतनी सारी आंसर कीज़ पहुँचा पाई और मेरे दिमाग में ये बात आ पाई कि मैं आप लोगों के साथ में आंसर की शेयर करूँ। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing. Video को लाइक करना प्लीज़ ना भूलें। मैं आप लोगों की सबके पेपर्स को वन बाय वन करके सबका पेपर हम लोग डिस्कस करेंगे।